थाना सिसाई पुलिस ने बसिया थाना छेत्र के शनिचर टोली निवासी पी एल एफाई के नकसली ओम प्रकाश पाठक 27 वर्ष को पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर उसके घर से गिरफतार किया है सिसाई थानेदार अनिल लिंडा ने बताया कि गिरफतार नकसली के विरुद 11 नवंबर 2020 की राद उसी से प्रखंड के दिल की मोड के पास पांच लोगों के द्वारा हतियार लहरा ने फाइरिंग कर देहशत फैलाने का काम किया गया था सिसाई थाना अंतरगत पिल की मोड के पास 2020 में लोगों के बिच भाय बनाने के लिए पर्दिवधित संगटन की लिफाय के सदस्य लक्षमंतिर की उर्फ लक्षू के दुवार दो राउंड फाइरिंग किया गया था उसके उपरान पुलिस के दुवारा उसके पास लक्षमंतिर की उर्फ लक्षू के पास दो देशी कट्टा यह गोली बरामज गी थी और सिसाई थाना काम किया 156 अबलिक 20 दिनांक 21 2020 धारा 25 वन भी ए 26 आंप्स एक्ट यह 1741 का कान अंकित पिया गया था और पकड़े गए अभियुक्त लक्षमंतिर्की के दुवारा कंप्रेशन स्टेटमेंट में पताया गया था कि इस कान में इनके अलावे अन्य और चार अभियुक्त राजेस टाइगर राजेस नायक उर्फ राजेस राम दीपक भुया और उमपरकास पाठक भी सामिल था पाठक को कल बस्याथाना अंतरगत उसके घर से गिरिबतारी हुई है गिरिबतारी हुई है अगर उसे आप जेल भेजा जा रहा है और और लक्षमन लक्षमन के पिरिश्के पास से यह दो देशी पिस्टल है अंगोली वरामद हुआ था उसके दोड़ा कंफेशन स्टेटमेंट पर बताया गया था कि सिसे ठाना अंतरगत क्रिश्ना गोप के मृत्वी होने के पहचात इन इन ही लोगों को पिलेफाई का दवदवा बनाने के लिए सिसे ठाना अंतरगत जिमिवारी दे गए थी और ये चार बेक्ति जो सिसे ठाना अंतरगत अंतरगत पिलेफाई संगटित को मजबूत बनाने के लिए कारिका रहत है तरह है राजेस राजेस नायक उफ राजेस राव जोकी कम्ड़ाद थाना अंतरगत जांङ के संगें और उपरकाश ठाकवर जो की बजिय थाना अंतर चांगत मैं पड़त είναι कि अभी जेल में हैं उसे रिमांड लेने के लिए भी परतिवदन दिया गया है और इन सभी अभी इन सभी अभी तो जो चार बेगती जिसको सिते था नांतरगत प्लेफाई अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइ